हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल naina boutique में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं साढ़े सत्ताईस लंबाई और साढ़े चालीस सीने की कटिंग। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जो कपड़ा लिया है वो लिया है सवा दो मीटर, ठीक है। सवा दो मीटर हमने यहाँ पर कपड़ा लिया है और इसको डबल करके लंबाई में बिछा लिया है इस तरीके से कि देखिए आप इस प्रकार। और हमारे कपड़े का जो सीधा है वो है इसके अंदर और जो उल्टा है वो है बाहर की साइड में जहां हम निशान लगाएंगे। तो हम सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर दो इंच, यहाँ पर दो इंच पे हम फंटी रखेंगे इस तरीके से और यहाँ ऊपर से जो आड़ा टेढ़ा कपड़ा है ये निशान लगा के सीधा कर लेंगे। तो हमें यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा देना है सबसे पहले। उसके बाद में हमें यहाँ पर एक निशान लगाना है पौने दो इंच का लंबाई से नीचे वाले में, ठीक है। उसके बाद में हम हाले का निशान लगा देंगे, यहीं पर ही हमें इसे लगा देना है ढाई इंच पे, क्योंकि हमारा जो कॉलर है वो है पंद्रह इंच और ऐसे में लगाएंगे पौने तीन इंच का और इसको इस तरीके से गोलाई दे देंगे। तो दोस्तों हाले को हमेशा छोटा कटिंग करना चाहिए, जो हम कॉलर चढ़ाते टाइम हल्का सा सेटिंग कटिंग करके और उसको सही तरीके से चढ़ा दें। अगर आपका हाला यहाँ बड़ा हो गया तो दोस्तों कॉलर चढ़ाने में परेशानी होगी और कॉलर में फिनिशिंग भी नहीं आएगी चढ़ाने में। तो दोस्तों अब हमें क्या करना होगा, अब हमें इस तरीके से हमें एक निशान जो पौने दो इंच पर हमने लगाया था उस पर हम लाइन खींच देते हैं यहाँ पर। उसके बाद में हमें अपनी यहाँ पर इंची टेप रखेंगे और अपनी लंबाई का निशान लगा देंगे। तो दोस्तों इसकी जो लंबाई है वह है साढ़े सत्ताईस इंच, तो हम साढ़े सत्ताईस पे लगाएंगे, आधा इंच हम और लगाएंगे जो हमारे दामन में फोल्ड होगा। यह है हमारा दामन राउंड वाला यानी ओपन दामन, तो इसमें आधा इंच का मार्जिन चला जाता है। उसके बाद में हमारा जो यहाँ पर सीना है वह है साढ़े चालीस, तो दोस्तों हम चा-, साढ़े चालीस का चौथाई कर लेंगे। तो दोस्तों अब हमें यहाँ पर लगाना है अपने आर्मोल का निशान। तो दोस्तों हमारा जो सीना है वो है साढ़े चालीस इंच, इस शर्ट के जो भी सीना है वो साढ़े चालीस है। तो साढ़े चालीस का चौथाई जब हम करेंगे तो करीब हो गया आगे दस इंच एक सूत, तो हम यहाँ दस इंच पर निशान लगाएंगे। हैं, यह है हमारी ये लूज शर्ट की कटिंग का आर्मोल हो गया। मगर यहाँ पर हम शर्ट जो कटिंग करने वाले हैं वो करने वाले हैं फिटिंग की, तो हम यहाँ पर आधा या पौन इंच कम कर दें, ठीक है, चौथाई से। तो आधा या पौन इंच का मतलब होता है हम पौन इंच कम कर देंगे तो ये हो गया सवा नौ इंच, ठीक है। तो हम यहाँ सवा नौ इंच पे लगा देते हैं। अगर शर्ट लूज़ है, जैसे बड़े बूढ़े लोग लूज शर्ट पहनते हैं, तो आपको चौथाई का ही निशान लगाना होगा सीने की। तो हमने यहाँ पौन सवा नौ पे लगा दिया, ठीक है। सवा नौ पे लगाने के बाद में इस तरीके से हम यहाँ पर एक निशान लगा देंगे।
और एक निशान लगाएँगे लंबाई का। ये निशान हमें वहाँ लगाना है जहाँ पर हमारा मार्जिन वाला निशान दिया, एक लंबाई का है एक मार्जिन का, तो मार्जिन वाले पे हमने निशान लगा दिया। उसके बाद में हमें यहाँ नापना है अपना तीरा यानी शोल्डर। तो दोस्तों हमारा जो शोल्डर है वो है 19 इंच, तो 19 का हाफ होता है साढ़े नौ इंच। अब हमें आधा इंच यहाँ पर और देना है जो हमारा मार्जिन में जाएगा। उसके बाद में हमने यहाँ शोल्डर का निशान लगा दिया। उसके बाद में हमें रखना है सामना अपना। तो दोस्तों हमारा सीना जो साढ़े साढ़े चालीस है तो साढ़े चालीस का चौथा चौथा ही कर लेंगे हम, यानी चौथा भाग। तो दोस्तों यहाँ पर वही होता है दस इंच एक सूत, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको दोनों तरीके की शर्ट की कटिंग बता रहा हूँ कि आप लूज कटिंग करना है तो कितना सामना रखना चाहिए, लूजिंग देना चाहिए, और हम अगर फिटिंग की shirt cutting करेंगे तो उसमें कितनी लूजिंग छोड़ना चाहिए। तो दोस्तों हमने यहाँ पर सामने सीने का चौथाई कर लिया। उसके बाद में हमें यहाँ पर पौने दो इंच लूजिंग देना है फिटिंग की शर्ट में, ठीक है। अगर आप शर्ट लूज़ है, लूजिंग शर्ट है जो लूज़ पहनना चाहता है, तो आपको यहाँ पर लूजिंग छोड़ना होगी ढाई इंच की, ठीक है। यहाँ पर ढाई इंच की लूजिंग छोड़ेंगे आप। चलो ठीक है। तो अब हम इस तरीके से यहाँ पर हमने अपने सामना हमारा यहाँ से यहाँ तक होता है कंप्लीट बारह इंच, ठीक है, जो हमने यहाँ पर पौने दो इंच की लूजिंग दी है। तो दोस्तों बारह इंच हमें यहाँ पर इस निशान से, जो हमारा ये वाला निशान है, इसे पूरा कर देते हैं। इस निशान से यहाँ तक हमें बारह इंच रखना है, ऊपर भी और नीचे भी। उसके बाद में इस स्केल से हम निशान लगा लेंगे। तो दोस्तों हमें इसी यहाँ पर इस तरह निशान लगा देना है। निशान लगाने के बाद में हम यहाँ पर तीन इंच पे एक निशान लगा देंगे, ठीक है। और यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे, यहाँ से मिलाएंगे, यहाँ पर हाले से मिलाएंगे और इस तरीके से निशान लगा देंगे और यहाँ पर तीन इंच वाले पर निशान लगा देंगे और इस तरीके से दे देंगे यहाँ पर गोलाई। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने के निशान लग चुके हैं। अब हमें क्या करना है, इसे हमें करना है कटिंग। अब दोस्तों हमने जो यहाँ पर ये कटिंग कर लिया है, अब हम आपको समझाते जाते हैं संग संग के हमें इस इसमें क्या निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें निकालना है कॉलर चिपकाना है और यहाँ पर हम इस तरीके से खोल के यहाँ पर हम पॉकेट निकालेंगे, ठीक है, इस वाले हिस्से में।
तो दोस्तों हमने यहाँ पर साढ़े बारह इंच चौड़ा अपना पीस बिछा लिया है बैक कटिंग करने के लिए और यहाँ पर लगा दिया है निशान उल्टे कपड़े पे, ठीक है। अब हमें यहाँ पर इस फंटी से इस तरीके से यहाँ पर सीधा करना होगा निशान लगा के, ठीक है। सीधा करने के बाद यहाँ पर हम कर देंगे कटिंग, बिल्कुल इसको सीधा कर लेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पर अपना सामना बिछाना होगा। यहाँ पर आप बराबर रखेंगे, इस नोक से बैग को बराबर रखेंगे और यहाँ पर बैग अपनी सामने से रखेंगे पौन इंच छोटी, यानी कि यहाँ पर ये चीज़, जो ये चीज़ है सामना एक हमारा निशान ये लगा है तो बैग हमारी पौन इंच छोटी हमने रखी है। ये इसलिए रखते हैं कि हमारा जो बटन टेक और कांच पट्टी वाला हिस्सा तला ऊपर जब चढ़ के आता है, सामने के बटन लगाते हैं तो ये इसमें एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर यहाँ से नापना है अपने शोल्डर को। तो दोस्तों हमारा शोल्डर था वो था उन्नीस, तो उन्नीस का हाफ हो गया साढ़े नौ इंच। उसके बाद में हमें यहाँ पर आधा इंच और देना है मार्जिन के लिए। फिर हमें इस तरीके से यहाँ पर निशान लगा देना है। आपको गोलाई यहाँ से ही देना है कि एकदम बिल्कुल राउंड नहीं दे देना है, ठीक है। यहाँ से एकदम कहीं गोलाई दे दें आप, आपको हल्के हल्के गोलाई देते चले जाना है। अब इसको दोस्तों हम कर लेते हैं कटिंग। अब हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद में अब इसको हम राउंड वाला दामन कटिंग करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ से निशान लगाएंगे ढाई इंच पे, ठीक है। ढाई इंच पे निशान लगाने के बाद में यहाँ से हम इस तरीके से निशान दे लगा देंगे राउंड का और इसको कर लेंगे कटिंग। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी बैग भी कटिंग हो चुकी है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, हमारा जो ये वाला हिस्सा जो बैग में से बचा है, आप देख लीजिए कहाँ से क्या निकलना है। तो दोस्तों यहाँ से निकलना है हमारा शोल्डर यानी तीरा, ठीक है। यहाँ से हम निकालेंगे। तो इससे निकालने से पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम अपनी आस्तीन को कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम आस्तीन निकालेंगे इस तरीके से। अगर इसका सीना कम होता तो हम इसको सीधी करके कटिंग कर लेते एक ही बार में दोनों आस्तीन। तो दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर नापना होगी अपनी चौड़ाई। तो दोस्तों इसकी जो चौड़ाई हमने रखी थी वो रखी थी सवा नौ इंच, ठीक है। तो हम यहाँ पर सवा नौ पे निशान लगा देंगे। उसके बाद में यहाँ से हम एक निशान लगाएंगे लंबाई का इस तरीके से। और जो भी आपकी लंबाई हो, जैसे कि हमारी इसकी जो लंबाई थी शर्ट की वो है साढ़े तेईस इंच। तो दोस्तों हम यहाँ पर साढ़े तेईस पे निशान लगा देंगे। और निशान लगाने के बाद में इसकी जो हमें चौड़ाई रखना है नीचे से, वो रखना है साढ़े पाँच इंच, ठीक है। साढ़े पाँच इंच हमने यहाँ निशान लगा दिया, साढ़े पाँच चौड़ाई देना है नीचे से। ऊपर से हम जो यहाँ से निशान लगाएंगे वो लगाएंगे तीन इंच पे, ठीक है। अगर आपका सीने का साइज़ कम है तो आप यहाँ पर ढाई पे भी लगा सकते हैं।
उसके बाद में हमें यहाँ पर एक निशान लगाना होगा इस तरीके से। उसके बाद में दूसरा तीन इंच पे, जहाँ से हम अपने आर्मोल को डाउन करेंगे। उसके बाद में जो हमने ये निशान लगाया है आर्मोल का, उस पर इस तरीके से यहाँ पर एक निशान लगा देंगे। अब हमने जो ये निशान लगाया है तीन इंच वाला, और ऊपर वाले निशान से यहाँ से हम इस तरीके से ढाई इंच ले जाके करीब यहाँ से ढाई इंच नाप लेंगे और यहाँ से हम गोलाई कर देंगे इस तरीके से। गोलाई करने के बाद में इसको हम कर लेते हैं कटिंग। अब दोस्तों इस वाले कपड़े पे हम ये वाली आस्तीन रख के कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा ये वाला जो कपड़ा है वो है सीधा और ये वाला है उल्टा, तो हम उल्टे पे लगा देंगे निशान इस तरीके से। और निशान लगाने के बाद में हम इस आस्तीन को इस तरीके से बिछा लेंगे। इसको आप ध्यान देंगे, आपको इस तरीके से बिछाना है, ये वाला हिस्सा सीधा है और ये और एब है, तो ठीक है। तो हमें ये वाला हिस्सा सीधा करना है इस तरीके से, लाइन मिला लेंगे, या आपका कपड़ा प्लेन हो तो आपको सही तरीके से बिछा देना है। इस तरीके से आप बिल्कुल सीधा कर लेंगे इसे। फिर आपका सीधा वाला हिस्सा ये सीधा आ जाएगा आस्तीन में और ये वाला और एब आएगा, ठीक है। मगर जो हमारा सीधा कपड़ा है वो ध्यान रखें वो अंदर हैं दोनों, ठीक है, ये अंदर हैं, वो इधर उल्टा है और नीचे वाला साइज़ उल्टा है, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, इसको कटिंग करना होगा। अब दोस्तों इसे हमने कटिंग कर लिया है। कटिंग करने के बाद में इसको इस तरीके से पलटेंगे और पलटने के बाद में जो हमने यहाँ पर निशान लगाया था ढाई इंच पे, इसको हम यहाँ से यहाँ से हम गैप देंगे पौन इंच का। ये चार पल्ले हैं, हमें यहाँ पर दो पल्ले उठा लेना है और दो को कटिंग कर देंगे। अब दोस्तों हम अपनी आस्तीन को इस तरीके से पलटेंगे और पलटने के बाद में इसमें से दो पल्ले फिर उठा लेना है और इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। यहाँ पर निकाल देंगे निकाल देंगे इतना कपड़े को जितना हमारा मार्जिन जाएगा साइडों में सिलाई का। उसके बाद में हमें यहाँ पर अपनी कांच पट्टी को कटिंग कर लेना है साढ़े पाँच इंच का निशान लगा के। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी आस्तीन भी कटिंग हो गई। अब रह गया हमारा यहाँ पर तीरा। तो दोस्तों हमने जहाँ से अपनी बैग निकाली थी, हमने आपको बताया था कि यहाँ से हम तीरा निकालेंगे, तो वहीं से हमें तीरा निकालना है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे, छः इंच चौड़ा कपड़ा, ठीक है, इसकी चौड़ाई रखना है हमें छः इंच, क्योंकि हमें यहाँ पर तीरा निकालना है साढ़े पाँच इंच चौड़ा।
इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो दोस्तों हाँ, आज हम आपको तीरा कटिंग करना भी सही तरीके से बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो शोल्डर की जो लंबाई थी वो थी 19 इंच, तो हम यहाँ 19 पे निशान लगाएंगे, 19 का हाफ करके साढ़े नौ पे, और आधा इंच का हम यहाँ और मार्जिन देंगे जो सिलाई में जाएगा, तो हमारा हो गया 10, यानी कि डबल करके 10 हो गया। तो हमारा ये तीरे की जो लंबाई हो गई वो हो गई 20 इंच। अब हमें यहाँ से जो इसकी चौड़ाई रखना है वो रखना है साढ़े पाँच इंच। साढ़े पाँच से आपकी बढ़े ना, ठीक है, साढ़े पाँच से बिल्कुल साढ़े पाँच ही रहना चाहिए चौड़ाई। तो यहाँ पर हम साढ़े पाँच पे एक निशान लगा देंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पर एक निशान लगाना है पौने दो इंच पे, तो यहाँ पर भी हम निशान लगा देंगे। उसके बाद में हमारा जो कॉलर है वो है पंद्रह इंच, तो हम यहाँ पर ढाई इंच पे निशान लगा देंगे और यहाँ पर करीब एक इंच पे लगाएंगे नीचे, क्योंकि हम इस तरीके से क्रॉस करेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पर दे देना है गोलाई, सही करके गोलाई देना है आपको। उसके बाद में यहाँ पर हम लगाएंगे दस इंच पे निशान, जो हमने नीचे लगाया था वो यहाँ लगाएंगे, ठीक है, जितना चौड़ा, क्योंकि हमने हमारा ये निशान है दस इंच पे इसलिए लगा रहे हैं कि हमारा मार्जिन देके दस इंच हो गया, कि उन्नीस तीर आया तो यहाँ पर बीस हो गया। तो हमें इस तरीके से जो हमारा ये वाला निशान है साढ़े पाँच इंच चौड़ाई का और नीचे है पौने दो इंच चौड़ाई का, ठीक है, तो हमें यहाँ पौने दो इंच पर लाके से क्रॉस करना है इस तरीके से। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे निशान सब लग चुके हैं, अब हमें इसे कर लेना है कटिंग। एक चीज़ का ख़ास तौर से ध्यान रखें कि सबसे पहले तो हम यहाँ कट लगाएंगे, उसके बाद में एक चीज़ का ख़ास तौर से ध्यान रखें कि हमारा ये वाला जो हिस्सा है इसकी चौड़ाई और इस चीज़ की चौड़ाई सेम रहना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल बराबर। इस तरीके से नाप के चेक कर लेंगे, ऐसा ना हो कि हमारा चौड़ा पतला कटिंग हो गया हो, ठीक है, इस तरीके से चेक कर लेंगे। अब हमें क्या करना होगा, इस तरीके से अपने इसको ओपन करेंगे और इसको यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी कटिंग हो चुकी है कंप्लीट। फिर भी अगर आपको कोई परेशानी है तो आप बेझिझक कमेंट्स करें। चलिए दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.